आज हम बनाएँगे दो तरह के स्नैक्स, वो भी एक ही गूथे हुए मैदे से। तो फिर इसे बनाना शुरू करते तो चाय के साथ अगर कुछ नमकीन हो जाए तो फिर मज़ा ही कुछ और है। तो friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो है एक तो एक बार गूँथेंगे और दो तरह के स्नैक्स तैयार करेंगे। एक तो methi mathri है और दूसरा है नमक पाड़े। तो फिर हम, मैंने यहाँ एक के जी मैदा ले लिया है और इसमें नमक, कलौंजी, पहले मैं इसमें नमक डालूँगी, फिर उसके बाद अजवाइन डाल देंगे इसमें हम, उसके बाद जो है इसमें कलौंजी डालेंगे। कलौंजी आपके घर अगर आप खाना पसंद करते हैं तो ही इसे इसमें डालें, वरना आप कलौंजी स्किप कर सकते हैं। तो फिर एक के जी मैदा है तो फिर हम इसमें मोयम के लिए करीब 250 ग्राम इसमें कोई भी रिफाइंड ऑयल जो भी आप पसंद करते हैं अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। ये एकदम जिस तरह से इसे मुट्ठी में बंध जाए, ये बॉल बनने लगे तो फिर आपकी ये परफेक्ट डो तैयार हो जाएगी। सबसे पहले नमक पारे के लिए हम इसे आधे मैदे को मैंने अलग कर दिया है और नमक पारे के लिए मैं इसे एकदम नरम गूँथूँगी। जो इस तरह आप रोटी के आटे को गूँथते हैं उस तरह आपको नरम गूँथ देना है। उसके बाद थर्टी मिनट बाद आपको इसे बनाना है। तो आप छोटे-छोटे पीसेस में आप इसे कट कर ले, एक पेड़े बना ले। उसके बाद इसे अच्छी तरह से बेल कर आप जितना पतला इसका इसको बेलेंगे उतनी अच्छी आपकी नमक पाड़े एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट क्रंची नमक पाड़े बनेंगे, एकदम मुँह में घुल जाने वाले ऐसे बनेंगे। ये परफेक्ट मेजरमेंट है। अगर आप हाफ के जी मैदा का बनाते हैं तो आपको 125 ग्राम इसमें मोयम के लिए रिफाइंड ऑयल डालना है। तो इसे छोटे-छोटे पीसेस में अपने पसंद के अनुसार आप इसे कट कर ले। आप कोई और शेप में भी आप इसे बना सकते हैं। आपके, आप जो भी शेप में आप बनाना चाहते हैं उस शेप में आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे ऐसे लंबे लंबे शेप में बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आप तक आते रहे। तो फिर इस पहले आपको मीडियम आंच में ही आपको इसे तलना है। पहले एक डालकर आप चेक कर ले, उसके बाद आप इसे पहले धीमी आंच में आपको तलना है, क्योंकि ये पतली रहती है तो बहुत ज़्यादा जल्दी ब्राउन हो जाती है। तो आपको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। आप निकालने के बाद भी इसकी जो कलर है थोड़ी ऐसी। तो पहली रेसिपी तो तैयार है। अब सेकंड जो मैंने आधा इसके स्किप की निकाल दिया था, तो आप इसमें सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स है इसमें ढेर सारा कस्तूरी मेथी आप डाल सकते हैं। ये ऐसा नहीं कि बराबर कुछ और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है इसमें आपको बेकिंग पाउडर डालना है। आप इसमें हल्का ही बेकिंग पाउडर डालें, अगर आप ज़्यादा डालते हैं तो वो फूल जाएगा और फिर अंदर से वो नहीं पकेगा। तो फिर आप इसको नर्म नहीं गूँथना है आपको methi mathri बनाते से। और सब आप देखते होंगे कि वो मैं जैसे आटा गूंथते उस तरह से गूंथ देते, पर वैसे आपको नहीं गूँथना है। आपको हल्का से हल्का पानी डालकर आपको अच्छे से उसे पूरी तरह से मिला लेना और ऐसे करके दबा करके, जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ इस तरह से दबा के आपको इस आटे को रख देना है। जैसे भड़बड़ा टाइप का जैसे होता है हाथ में आप टूट जाए, इस तरह से आपको बनाना और हथेली की मदद से आपको पतली पतली शेप में आप दे सकते हैं। आप इसे पतली, जितने पतले बना सकते हैं, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा फिर आप बना सकते हैं, बाद में ये फूल जाएगा। क्योंकि अगर आप बेकिंग पाउडर थोड़ा ज़्यादा डालते हैं तो ये जो है कढ़ाई में थोड़ा फेन फेन हो जाता है और अंदर से वो नहीं पकता, अंदर से बहुत मुलायम हो जाता है, तो अंदर से वो नहीं पकेगा। अगर आप ज़्यादा इसे नरम शांत गूँथते हैं तो वो भी आपका अंदर से वो क्रंची नहीं होगा। तो हमारा ये सेकंड रेसिपी तैयार है। तो फ्रेंड्स, इसे चाय के साथ आप सर्व कर सकते हैं। तो वीडियो का कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ एक और नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.